हेलो फ्रेंड, नमस्ते। क्या आपको पोछा लगाने में झंझट का काम लगता है? पोछा लगाते समय बार बार उठने बैठने में दिक्कत होती है, कमर में दर्द होने लगता है, घुटनों में दर्द होने लगता है, रीढ़ की हड्डियों में दर्द होने लगती है, इसका सलूशन चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो आपके लिए। चलिए इसे ना हम बनाना शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पे इस तरीके के जो बोतल होता है उसे हम ना कबाड़ समझ के फेंक देते हैं, तो इस तरह के बोतल को ना फेंके। देखिए यहाँ पे मैंने तिल के तेल के बोतल ले ली हूँ, इसे ना चाकू को गर्म करके और काट लेना है। देखिए इस तरीके से मैंने काट ली हूँ। अब हमें क्या करना है, इसमें ना होल करना है। तो होल करने के लिए कोई भी नोकीले चीज़ को गर्म कर लीजिए और उसे होल कर लीजिए। तो यहाँ पे मैं ना अगरबत्ती जला ली हूँ, इसे बहुत ही आसानी से होल हो जाती है। मैं बार बार इसे गर्म नहीं करना पड़ता है, एक ही बार में होल हो जाते हैं। तो इसमें हम चार होल करेंगे। तो देखिए इस तरीके से होल कर ली हूँ। फिर से इसे ना इसके सामने ही माप लेकर इसे ना सामने होल कर लूँगी। इस तरीके से दो होल हो गई है, इसी तरीके से दो होल और कर लूँगी। तो देखिए सामने सामने मैंने चार होल कर ली हूँ इस तरीके से क्रॉस करके। देखिए इसी तरीके से क्रॉस करके होल कर लेना है। तो चारों होल कर ली हूँ। अब देखिए यहाँ पे हमें लेना है कोई भी पुराना कपड़ा। इस तरह के जो पुराने कपड़े होते हैं उसे ना हम बचा के रख देते हैं ताकि ये पोछा लगाने के काम आएंगे। तो वहीं से कपड़े मैंने यहाँ पे रखी हूँ। तो कोई भी कपड़ा हो, t-shirt हो या पैजामा हो या कोई भी सूती के दुपट्टे हो, उस कपड़े को ले लेना है। यहाँ पे देखिए मैं मेरे पास भी ये स्टॉल था तो उसको मैंने यहाँ पे ले ली। इस तरीके से अच्छे से बिछा लेना है। इसको ना पतले पतले आकार में काट लेना है। यहाँ पे तीन से चार इंच के चौड़ाई में ना कट कर लूँगी। आप चाहे जितने पतला कट करना चाहती है उतना पतला पतला यहाँ पे कट कर सकती है। तो देखिए इस तरीके से हमें कट कर लेना है। आप जितना मोटा पतला बनाना चाहती है वो आप आपके अपने हिसाब से बना सकती हैं। तो जैसे मैं बना रही हूँ उसी तरीके से आपको बना लेना है। ये पोंछा बनाना काफ़ी आसान है, इसे एक बार बना के रख लीजिए, आपको हमेशा काम आएंगे। कई सारे लोगों को घर में ना मेड आती है, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि जब मेड नहीं आती है ना, उनको खुद से लगाना होता है, उन समय उनको भी काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। तो इस तरीके से बना के रख लीजिए, जब मेड नहीं आती है उस टाइम पे आप ना अपने से खुद से पोछा लगा सकती है, बिना बैठे बिना झुके आराम से, बिल्कुल भी कोई भी टेंशन नहीं होगी। तो देखिए इस तरीके से मैंने दो जगह इस तरीके से कपड़ा रख ली हूँ काट के पट्टी को। अब इन कपड़ों के इस एक के ऊपर इस तरीके से क्रॉस करके रखना है। अब देखिए इसे बांधने के लिए हमें दो छोटे-छोटे रस्सी चाहिए। तो इस तरीके से मैंने दो टुकड़े में कट करके ले ली हूँ। अब इस तरीके से कर, क्रॉस करके रख ली हूँ। सेम इसी तरह से हमें अंदर की साइड डालते हुए इसे ना बांध लेना है। तो अच्छे से टाइटली बांधना है ताकि ये खुले नहीं। इस तरह के जो mop बाज़ार में मिलते हैं ना, काफ़ी महंगे दामों में मिलता है। अब देखिए हम यहाँ पे घर पे ना बिल्कुल फ्री में बना के तैयार कर लिए, बिल्कुल भी इसमें एक भी रुपया खर्च नहीं हुआ है और ना ही बनाना भी मुश्किल है, बहुत ही जल्दी बन जाता है, बहुत ही आसानी से, ना इसमें समय लगता है और ना ही मेहनत लगता है। तो देखिए यहाँ पे मैंने बना ली हूँ और इसे अच्छे से बांध के अच्छे से इसको ना सेट करके दिखाती हूँ। देखिए इस तरीके से मैंने क्रश करके रख ली हूँ। अब ये जो कैप बोतल के ऊपर वाला हिस्सा है उसको रख ली हूँ इसके ऊपर। अब यहाँ पे दो डोरी और चाहिए इस तरीके से, जहाँ पे मैंने होल की हूँ उसके होल के अंदर इस तरह से डाल देना है और एक ये जो दूसरे इसका छोर है इसको पकड़ के और दूसरे सामने वाला ये जो होल है इसमें हम ना डाल देंगे। देखिए इस तरह से डाल के और अंदर के साइड इसे ना बांधने देना है। सेम इसी तरीके से दूसरे होल में वाले में मैं ना डाल के अच्छे से ना इसे टाइटली बांध दूंगी। देखिए यहाँ पे मैंने दूसरे रस्सी डाल के दिखाती हूँ। इस तरीके से अंदर की साइड यहाँ पे डालना है और इसको छोड़ के अंदर वाले जो रस्सी है इसको पकड़ के इधर दूसरे साइड के जो होल है इसमें डाल के अच्छे से नीचे की साइड हमें बांध देना है ताकि ये जल्दी से निकले नहीं। ये बहुत ही अच्छा सा हमारा mop बन के रेडी हो जाता है। बिल्कुल घर पे ना homemade पोछा बन के तैयार हो गया है, बिल्कुल फ्री में बन गया है। कितना सुंदर हमारा ये पोछा बन गया है। इसे इसमें के जो होल है, माउथ है, इसमें हमें कोई भी ये जो वाइपर का डंडा पड़ा हो या कोई भी डंडा हो उसको इसके अंदर लगा लेना है। देखिए यहाँ पे मेरे पास एक डंडा था लोहे का, उसको ना इसके अंदर डाल देती हूँ। अब इसे गर्म करके इसके अंदर अच्छे से फिक्स कर दी हूँ। इसे आप चाहे तो पोछा लगाइए, फिर जाले साफ कीजिए या पंखे साफ कीजिए, बहुत ही अच्छी तरीके से सर सारे काम इससे हो जाते हैं। तो देखिए हमें झुकना भी नहीं पड़ता है, आराम से खड़े खड़े हम पोछा लगा सकते हैं। जिनको भी झुकने में प्रॉब्लम होती है, रीढ़ की हड्डियों में दर्द होती है, कमर में घुटनों में दर्द होती है, उनके लिए बहुत ही अच्छा सा टूल्स बन के तैयार हो गया है। देखिए यहाँ पे जो पानी ली हुई अच्छे से इसको ना डाल के इसमें और इसके पानी को निचोड़ लेती हूँ। अब देखिए आपको पोछा लगा के दिखाती हूँ। कहीं पे भी आपको पोछा लगाना हो, कैसा भी कोना हो, उन सारे कोने कोने की सफाई बहुत ही अच्छी से करती है। तो इस तरीके से आप भी बना के रख लीजिए और ये बहुत ही अच्छे से ना साफ सफाई इस तरीके से करती है। देखिए कितना सुंदर सा हमारा पोछा लग रहा है। जहाँ भी आपको, जहाँ पे आपका हाथ नहीं जाता है वहाँ पे पोछा बहुत ही अच्छी तरीके से साफ कर देती है। ये हमारा डंडा बहुत ही लंबा है तो हमें बिल्कुल भी झुकना नहीं पड़ता है। तो इसी तरीके से आपको भी लंबा डंडा लेना है ताकि झुकना ना पड़े।
इस तरीके से देखिए आपको ना कितना जहाँ पे भी कोना है वहाँ पे भी कितनी अच्छी तरीके से सफाई हो जाती है। हर एक कोने कोने की सफाई होती है इस तरीके से। कितना भी पतला कोना हो उन जगह पे बहुत ही अच्छी तरीके से साफ सफाई कर देती है। अब से आपको महंगे पोछे महंगे mop खरीदने की झंझट खत्म, घर पे बिल्कुल फ्री में बना के इंजॉय कर सकती है। तो आज का वीडियो यहीं तक का था। अगर वीडियो पसंद आए तो अपने फैमिली दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इन टिप्स का लाभ उठा सके। और मेरे चैनल पर नए हैं या फिर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। मिलूंगी फिर अगले वीडियो में एक नई यूजफुल वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय फ्रेंड।